हेलो स्कूर्ण स्वागत है आपका विक्रम एकाडेमी के यूटूब चैनल पर आज हम एट स्टैंडर का हिंदी सब्सक्र देखने जा रहे हैं तो आपको तो पता है सेकेंड लेशन वारीश कोन यह हमने पहले से ही सीखा हुआ है और आज हम यहाँ पे कुछ उसके प्रैक्टिस रिलेटेड स्वाध्धाय कृति सौल करके लेने वाले हैं तो यहाँ पे आपका एक्स्ट्रा प्रैक्टिस होने वाला है ठीक है चलो फिर कोकस करते हैं तो सबसे पहले, पहला सवाल है आपके सामने, आकृती पूर्ण करो, तो यहाँ पे आकृती पहली है, संख्या है लिखो, राजा, बेटिया, साल, गेहों के दाने, कितने थे, राजा था, एक, बेटिया थी, शार, साल कितने थे, पांच, गेहों के दाने कितने थे, सो, ठीक ह अबी आएके के एक्टिविटी चवथी बहन को ये पसंद था क्या शरारत करना और दूसरा केहूं के भुने दाने खाना ठीक है अबी नमबर थ्री पसल तैयार होने की प्रख्रिया चार पॉट में बताना है पहले का आईगी दाने बोना दूसरा अंकुर फूटना तिसरा पॉधे तैयार होना और चवथा दाने निकलना तो ये प्रख्रिया बतानी थी किस तरह से फसल तैयार होती है ठीक है आगे बड़ी राजकुमरी गेहूं के दाने क्या किया उसने यहां से ले आई और इन्हें दे दिये तो यहां से मतलब कहां से यहां पे अंसर है बंधार घर और इन्हें दे मतलब किसको राजा को चीक है अभी आगे गेहूं के दानों का चारो बहिनों ने क्या क्या तो ये जुकृती है ये सध्धाय की है और आपको दाने राहे चार इसके अंसर है बड़ी बहन न चांदी के डिब्बी में डाल कर संदुक्ची में डाल दी तिसरी बहन ने अपने कमरे के खिड़की के पीछे वाले जमीन पर दाने बो दिये चौती बहन दानों को भुनवागर खा गई तो चारों भईनों ने क्या-क्या-क्या गेहूं के दानों के साथ यहाँ पर उत्तर दे दिया है चलो फिर आगे बढ़ते हैं सही विकल्प चुनकर वाक्य फिर से लिखो ऐसा सवाल यहाँ पर है तुम इसे अपने पास रखो साल बाद मैं इने मांगूँगा तो अप्शन से चार साथ पांच आपको तो पताई होगा कितने? येस पांच तो पांच लिखकर मतलब सेंडेंज पूरा लिखने के बाद यहाँ पर पांच अंसर आएगा यह आपका लिखने का तरीका होगा मैं यहाँ पर उनली आपको अंसर बता रहा हूँ, आपको लिखना है, चीक है, डैस के दाने लेकर चारो बहने अपने कमरे में लौट आई, चावल बाजरा गेहूं, तो अंसर गेहूं के दाने थे, ठीक है, अंसर मिल गया, बड़ी बहन ने उन दानों को डैस के बाहर फेक खिडकी महल दरवा से, तो अंसर खिडकी, येस, खिडकी के, सव थी और छोटी बहन तनिक डैस थी, बूढ़ी बच्ची अकलमन, तो बूढ़ी तो थी नहीं, अकलमन थी बच्ची थी, ओके बच्ची थी, जरूर इसके पीछे कोई डैस होगा, तो देश एतु मकसर, तो अ आज कुमारी ने तैयार डैस में से दाने निकाले, तैयार क्या, फेड, फेड नहीं होता है न, बीज नहीं होता है, फसल होती है, फसल में से दाने निकाले, पांच वर्षों में उसके पास धेर सारा डैस तैयार हो गया, चावल, अनाज, गेउ, तो गेउ ही आएगा, तयार हो गया, ओके, आगे, मैं वहाँ आपको डैश ले चलूंगी, तो कहां, आज, कल परसो, मैं वहाँ आपको कल ले चलूंगी, कल, कल ये सही अंसर है, ठीक है, तो, मैं उन्हें डैश खा गई, अंसर आपको पता होगा, येस, विगो कर, भुनवा कर, पका कर, भुनवा कर, भुनवा कर खा गई, ये अंसर आएगा, अच्छा, तुम ही मेरे राज़े की सच्छी डैश हो, रानी योरादनी उत्तराधी कारी, क्या अंसर है, पता होगा अगे सवाल है, परिणाम लिखो, गेहुं के दानों को बोने का परिणाम, तो परिणाम क्या हुआ, पाच वर्षों में धेर सारा गेहुं तयार हो गया, ठीक है, आगे, पहली राज़कुमारी को कड़क कर, पूछने का परिणाम, तो उसने सच्छी बात बता दी, दूसरी राज़कुमारी का संदुक्षी में दाने रखने का परिणाम, क्या हुआ, दाने सड़ गए, अभी सही गलत बताना है आपको, चलो, देखते हैं, तिसरी बेटी को गेहु के भुने दाने खाना पसंद था, सही है या गलत, तिसरी बेटी को नहीं खाना पसंद था, तिसरी बेटी ने तो अनार्ज गेहु गोया था, तो ये गलत होगा, ठीक हैं, ये गलत रहेगा तो आप क्या करोगे, राजा घोडे पर सवार हो गया ये भी गलत है बहुत बड़े खेत में गेहो की फसल थी ये सही है खेत भी बड़ा था गेहो की फसल भी बड़े थी तो ये सही है तो सही वाला डिक माल लेंगे राजा ने तिसरी बेटी को गली लगा लिया हाँ क्योंकि उसने कामिया इसा किया था तो यह सही होगा यह सही है तो पहले दो गलत थे और बाद में के दो सही है ठीक है अब आखरी वाला सवाल आपके लिए विलोम शब्द याने विरुद्धार की और समनार्थी शब्द तो विलोम शब्द देखते है आरहमब अंदर अ अ सुरक्षा सुरक्षा कम बहुत ना पसंद पसंद अभी समनार्थी देखने है जनप पिता हेतू मकसत कक्ष कमरा धर्ती जमीन वक्त समय साल वर्ष नूप राजा जवाब उत्तर तो यह समनार्थी शब्द तो इस प्रगार हमारी जो एक्टिविटीज थी जो में यहाँ पर एक्षा आपकी लेना चाहता था तो यहाँ पर तो एंड हो चुकी है ज्यादा से ज्यादा खुरूती और सध्याय और अलग-अलग तरह के क्वेस्टन्स यह टोपिक पर लिए है यहाँ पर तीक है आपको इनकी प्रैक्टिस करनी है अच्छे से अपने बुक में भी औ और आपको एक्जाम के लिए तयार है ठीक है कोई बात नहीं अभी हम मिलेंगे नए वीडियो में तब तक के लिए गुडबाई देखें